नमस्कार, कैसे हैं आप? देखिए, रोज़ाना जो हम खाना खाते हैं, जो पानी पीते हैं, जिस हवा में हम सांस लेते हैं, उसमें इतनी मिलावट है कि शरीर में भर भर के टॉक्सिन्स जमा हो जाते हैं, विषैले पदार्थ जमा हो जाते हैं और ये विषैले पदार्थ हमारे शरीर में रोगों का कारण बनते हैं। इन टॉक्सिन्स को शरीर से बाहर निकालने के लिए हमारे योग शास्त्रों में बहुत सी क्रियाएं बताई गई हैं, उन्हीं में से एक मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ और वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगी कि आपकी किचन में एक ऐसी चीज़ है जिसे खाने से आप अपने शरीर को डिटॉक्स कर सकते हैं, ख़ास तौर से अपने लिवर को। चलिए, प्रैक्टिस तो आप अभी मेरे साथ ही करके देख लीजिए। अपना जो राइट नॉस्ट्रिल है ना, उसे बंद कर लीजिए। इस तरह से विष्णु मुद्रा बना लेंगे और अंगूठे से अपने राइट नॉस्ट्रिल को बंद कर लें। अब सिर्फ लेफ्ट से सांस को बाहर छोड़ना है तेज़ी से, जैसे हम नाक साफ करते हैं ना, झटके से सांस को बाहर छोड़ना शुरू करें। जो आखिरी राउंड है उसे पूरा तेज़ी से लंबा सांस बाहर छोड़ना है। 25 बार आप ये करें। अब इसी तरह से अपने लेफ्ट नॉस्ट्रिल को बंद करना है, ये कर लिया। राइट से सांस बाहर छोड़ना है 25 बार। आंखें बंद कर लें। चाहे तो पहले एक लंबा गहरा सांस ले लें, पूरा सांस बाहर छोड़कर इस अभ्यास को शुरू करें। करेंगे साथ में। वेरी नाइस। एक और बार लंबी गहरी सांस ले लें। अब आपको क्या करना है, बारी बारी लेफ्ट और राइट से सांस लेना है। अपने अंगूठे और आ, ये जो रिंग फिंगर है इसे आप यूज़ करेंगे नॉस्ट्रल्स को कंट्रोल करने के लिए। लेफ्ट से शुरू करेंगे।
बहुत बढ़िया। अब फिर से एक लंबी गहरी सांस लें। आखिर में दोनों नॉस्ट्रिल से एक साथ सांसों को बाहर छोड़ना, तेजी से, forceful breathing out. Passive inhalation अपने आप होगा, आपको सिर्फ सांसों को बाहर छोड़ना है, जैसे हम कपालभाति में करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। बहुत ही बढ़िया। और इसके साथ आपके किचन में जो गरम मसाले में छोटी सी लौंग होती है ना, वो आपके शरीर को डिटॉक्सिफाई करने का बहुत अच्छा काम करती है। कितनी लौंग खानी है, कैसे खानी है, उससे पहले आप ये समझें कि हमारे शरीर को डिटॉक्स करने का काम कौन करता है, आपका लिवर। तो अगर आप लौंग का सेवन करते हैं ना, तो लिवर सोराइसिस की समस्या है या फैटी लिवर है या लिवर में किसी तरह का इन्फेक्शन है, उसमें आपको फ़ायदा मिलेगा। क्योंकि लिवर टॉक्सिन्स को तो बाहर निकालता ही है, जो अगर आप बीमारी के लिए कोई दवाइयाँ ले रहे हैं ना, उन्हें भी मेटाबोलाइज करने का काम करता है। लौंग में उपस्थित यूजेनॉल आपके लिवर की कार्यप्रणाली को बेहतर बनाने में हेल्प करता है। लौंग में हिपेटोप्रोटेक्टिव इफेक्ट होता है। विटामिन ई में बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। जानते हैं लौंग में उससे पाँच गुना ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। देखिए एंटीऑक्सीडेंट्स क्या करते हैं, आपके शरीर में जो फ्री रेडिकल्स हैं उन्हें कम करते हैं, आपके ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करते हैं, बुढ़ापे को आपसे दूर रखते हैं। लौंग में जो फ्लेवेनॉइड्स हैं, मैंगनीज हैं, ये आपकी हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा है। ये आपकी बोन डेंसिटी को बढ़ाती है। यानी अगर आपको ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या है ना, हड्डियों के जोड़ों में किसी भी तरह का दर्द रहता है, तो आपको लौंग का सेवन ज़रूर करना है। लौंग आपके खून को साफ करती है, ये एंटीवायरल है, एंटीबैक्टीरियल है, एंटी इन्फ्लामेटरी है। अगर आपको दांत में दर्द हो रहा हो ना, तो एक लौंग को आप दांतों के बीच में दबा लीजिए। लौंग का तेल भी बहुत इफेक्टिव रहता है। इसके अलावा अगर मसूड़ों से खून आता है, पायरिया की समस्या है, या दांतों में कैविटी है, इन सब के लिए लौंग जो है, यानी ओरल हेल्थ के लिए लौंग बहुत इफ़ेक्टिव है। कोल्ड, साइनस, ब्रोंकाइटिस, फ्लू जैसी समस्याओं में लौंग बहुत उपयोगी है। यहाँ तक कि रिसर्च में ये पाया गया है कि लौंग कैंसर जैसी बीमारियों से बचाव में भी आपको मदद करती है। लौंग में उपस्थित विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट्स आपके शरीर में वाइट ब्लड सेल्स WBC जो कि रोगों से लड़ने में सहायता करती हैं, उन्हें बढ़ाने में मदद करता है। लौंग आपके मुंह में लार की मात्रा को तो बढ़ाती ही है, इसके अलावा आपके पेट में जो डाइजेस्टिव जूसेस हैं, जो पाचक एंजाइम्स हैं, उन्हें भी बढ़ाती है और इसमें मौजूद फाइबर आपके पेट को साफ रखने में मदद करता है। आपके शरीर में नई नई कोशिकाएं बनती हैं। लौंग का सीधा असर आपके पैंक्रियाज पर पड़ता है। ये इंसुलिन हार्मोन को रेगुलेट करती है, इसीलिए डायबिटीज़ टाइप टू के जो पेशेंट्स हैं उनके लिए लौंग काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो आपको रोज़ाना सुबह सुबह खाली पेट दो लौंग को अपने मुंह में रख लेना है। आराम से उसे चूसते रहें। चूसते चूसते लौंग ऐसी हो जाएगी कि बिल्कुल टेस्टलेस। उस वक्त आप चाहें तो इसे पानी या दूध के साथ निगल सकते हैं। और देखिए, लौंग मेरे लिए तो बहुत काम की चीज़ है। जब भी मैं वीडियो बनाती हूँ उससे पहले एक लौंग ज़रूर चबाती हूँ ताकि मेरा गला साफ रहे। तो बस आज ही से इस प्रैक्टिस को करना शुरू कर दें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें और एक स्वस्थ समाज के निर्माण में अपनी भूमिका निभाएं। आपके और आपके परिवार के स्वास्थ्य की मंगल कामना के साथ मैं madhu choudhary आपसे विदा लेती हूँ। नमस्कार।